खरगोन जिले में लगे 19 अप्रेल तक के लागडाउन के विरोध में दुकानदार सडकों पर उतराए और जिला कलेक्टर कारेले में ग्यापन सोपा इस दोरान दुकानदारों ने लागडाउन के फैसले का जम कर विरोध किया और फैसले को पुरी तरह गलत बताया उन्हों ने प्रसासन के माध्यम से प्रदेश के मुख्या सीरासीष चोहान को ग्यापन के माध्यम से बताया कि लागडाउन वेशविक महामारी कोरोना का इलाज नहीं है اور हम सौमवार से दुकान खोलेंगे जिसके लिए हमें अनुमती प्रदान की जाए खरगौन से चैन्त गुपता की रिपोर्ट यह पांच दिन का तेवहर हैं हमें पांच दिन के तेवहर में जो थोड़ी बहुत जीवन की आने सांसे मिलेगी वहर लोग हम आपसे मांगने आए इस परीकर से हम यह कहना चाहते हैं जिनकी आर्थिक संकर्ट के कारण फिर उनको आपका हत्या यह दूसरे रास्ते करना यह दन हम करने आए गया अपन इसलिए नहीं लेकर करके आए इसमान जी कि हम आपको यही देना चाहते हैं कि बस आप यह चीज इस परश्ट तरीके से मेडम को हमारा नीगोजन कह दीजिए हम बकायदार जो पैसासन की गैडलाइन है उसका पालन करेंगे परंतों हमें यहां पर जो आये थे वह जो नव दिन का लगडाउन लगा हुआ है उसका विरोत परश्ट करने आये थे क्योंकि हम वियापारी बंदू इस चीज़ का इतना नहीं कर सकते हैं हमने सासन के हर गैडलाइन का वालन किया है और हर समय पर हम लोग करते हुए आ रहे हैं तो हम ल सकते हुए लागडाउन शक्राइस में देखा है मूंबई डिल इंदि कररrichten इस चीजर है कि ले डेत्व एंथास modifier हँ नहीं है Torres और्ensch अम्रोंकि त्मौन को मचली मंनें यहां चीज़ अपनी जुबान लगडाव इस चीज़ का हल नहीं है बस उसी का हम लोग यह कहने कि लिए आये से कि उनके माध्यम से हम लोग समय खुलेंगे विपकार करके हमारा निम्हारा आप से मिले क्या आशवासन मिला उन्हों ने कहा है कि हम आपकी बात क्लेक्टर मेटम तक भूचा देंगे क्या नाम है आपको अमित मौलिए हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें